दोस्तों, कल मैंने पंद्रह थर्टी फाइव किलोमीटर्स हिमालयाज़ में इस Cycle पर कवर किए थे और कल तकरीबन पंद्रह किलोमीटर वापस आते हुए मेरी हालत ख़राब कर दी इस Cycle ने। अगला जो रिम है या disc brake है, वहाँ से चूँ चूँ की आवाज़ आ रही थी और समझ तो गया था कि कुछ brake pads वगैरह लगे हुए हैं वहाँ, उसी की वजह से कुछ ये शोर जो आ रहा है और मेरा दम बहुत लग रहा था। उसने मेरी पूरी जान निकाल दी। वो पंद्रह किलोमीटर मेरे को काफ़ी हार्ड पैडलिंग करनी पड़ी, पर जैसे कैसे मैं पहुँच गया। तो जब मैंने चेक किया आकर तो मैं, मैंने देखा है कि लेफ़्ट brake pad जो है ना वो चिपका हुआ था फ्रंट डिस्क से, इसकी वजह से मेरा ज़ोर लग रहा था। तो हो जाता है, फर्स्ट टाइम मैं पहाड़ों में आया था तो ऐसी दिक्कतें आ जाती हैं। अच्छा, अब हमने क्या करना है कि जो ब्रेक कैलिपर्स होते हैं ना, इसके ऊपर फाइव एम एम के दो बड़े बोल्ट दिए होते हैं, एक टॉप पे एक नीचे। इन बोल्ट्स को हमने एलन की से लूज़ करना है, सिर्फ लूज़ करना है, निकालने नहीं है। जैसे ही लूज़ किए ना मैंने, तो वो जो चिपका हुआ था ना पैड, वो एकदम अपनी पोजीशन पे वापस चला गया। तो बीच में फिर वही सेंटर में आ गई डिस्क और दोनों साइड वैसा ही गैप आ गया। तो मेरे को समझ आएगा कि ये माजरा था भाई, इसने मेरा दम निकाला कल। अब लूज़, जैसे ही लूज़ किया मैंने उसको, तो वो अपनी सेंट्रल पोजीशन में आ गई है डिस्क। इसमें क्या होता है अभी, जो पैड है ना वो पिस्टन से अटैच होते हैं, तो कई बार पिस्टन जो है वहाँ स्टक हो जाता है, वापस नहीं जाता अपनी पोजीशन पर, तो तब ये दिक्कत आती है। बस यही एक तरीका है, बस ये दोनों स्क्रू जो है इन्हें लूज़ करो और वो सेंटर में आ जाएगी। उसके बाद आपने ये जो फ्रंट ब्रेक का जो लीवर है इसको प्रेस करके रखना है फुल टाइट, और नीचे से एक हाथ से उसको फिर एलन की से स्क्रूज़ को टाइट कर देना है। तो आप फिर भी डबल चेक कर लें कि वो मिडल में ही है ना डिस्क। ये हमें ब्रेक जो लीवर है ये लूज़ नहीं छोड़ना, टाइट करने के बाद छोड़ सकते हैं आप। अब सब कुछ बढ़िया दिख रहा है।